यह बरसाद सबी जगा को कितना खुबसुरत बना देता है जो तलाब, नदिया, नाले, जर्ने वगेरा वगेरा जो अब तक सुके पड़े थे उनमें जैसे की जान सी आ गई है खेतों में पानी भरना शुरू हो गया है खेतों में खाना दुनने वाले पंची काफी कम हो गया है अभी तो सिर्फ उनका मचलियों का और किड़ों मकोडों का भार निकलने का इंतसार करने का समय है सब कुस्पिर से खिल्चा उटा है बारिश के वज़े से सबी जगह पर हर्याली छा गई है सबी पेड़ पौदे हरे बड़े लग रहे हैं जो जमीन कल तक लाल नगर आ रही थी वो अब पूरी थरह से हरे रंग से खिल उटी है फुलों का भी फुलना शुरू हो गया है कही तरह की फुलों की प्रजातिया अभी नजर आना शुरू हो गई है भवरे, मदु, मक्या, तितलिया फुलों पर चकर लगा रही है ये प्रजातिया फुलों फलों में अपना खाना धुन्टी है तितलिया मदु याने हनी की तलाश करती है और बाकी कीडों की प्रजातिया छोटे कीडों की तलाश करते हैं बारिश के समाप्थ होते ही यहां कहीं पंचियों की प्रजातियों की धेर लगने वाली है झाल सकती है झाल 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 झाल